देश के चुनाव में राजनीतिक विमर्श बदलता जा रहा है। मुसलमान, आरक्षण, मंगलसूत्र और ये विकसित भारत और फिर सबका साथ सबका विश्वास वाली बात अब बैकग्राउंड में चला गया। आखिर क्यों? प्रियंका गांधी ने जो कहा है और ताज़ा हमला किया है, इन सब पर हम बात करेंगे यूपी के deputy CM Brajesh Pathak ji से। पाठक जी, आपने प्रियंका गांधी का भी सुना होगा, ये क्या हो रहा है? पहले राउंड के बाद से आप लोग का कॉन्फिडेंस हिल रहा है।
देखिए प्रियंका,
मुसलमान, मंगलसूत्र, प्रियंका ने जो कहा है कि भाई कहाँ सत्तर साल में कोई मंगलसूत्र छीना गया है, वो तो मंगलसूत्र तो उनकी माँ ने देश के लिए कुर्बान किया है।
देखिए मैं सत्तर साल पुरानी बात नहीं कर रहा हूँ। भारतीय जनता पार्टी ने जो सवाल उठाया है, कांग्रेस पार्टी ने जो अपना घोषणा पत्र जारी किया, मैनिफेस्टो जारी किया, इसमें कहा है कि हम एक एक नागरिक की संपत्ति जो है उसकी जांच कराएंगे और उनकी जो एसेट्स हैं, जो सोना चांदी है, जो उनका इमूवेबल प्रॉपर्टी, उसकी भी जांच कराएंगे और उसके बाद ही विषय उठा है और ये जवाब कांग्रेस पार्टी को देना चाहिए।
नहीं तो दे तो रही प्रियंका गांधी, कह रही भाई सत्तर साल में कभी तो हुआ ही नहीं, कहाँ से?
तो सत्तर साल में
और उनके मैनिफेस्टो में ये है नहीं, अल्पसंख्यकों के लिए बात की, आप लोग मुसलमान मुसलमान करने लगे।
नहीं, अल्पसंख्यक है कौन? और नहीं नहीं, उन, उन्होंने सिख जैन की बात कभी नहीं की।
और भी बहुत लोग हैं, सिख हैं, जैन हैं।
उन्होंने हमेशा अल्पसंख्यक में उन्हीं लोगों की बात की जिनके लिए कहा जा रहा है। और कांग्रेस पार्टी को इसका जवाब देना चाहिए, स्पष्ट करना चाहिए। और सत्तर साल पहले बात नहीं उठी, बात आज उठ रही है। और कांग्रेस पार्टी की नीति और नीयत हमेशा रही है कि देश के लोगों का शोषण इन लोगों ने किया है और भ्रष्टाचार के दलदल में डूबे हुए लोगों का समूह है, जनता ने इन्हें नकार दिया है। uttar pradesh में तो जीरो पर है ये।
नहीं नहीं, वो लोग तो कह रहे हैं जिस तरीके से राहुल हों, अखिलेश हों, प्रियंका हों, सब लोग ये कह रहे हैं कि जब इनको लग रहा है कि पहले ही राउंड में ये हार गए हैं तो इसीलिए पुराना वाला ले आए हम।
नहीं, पहले भाई पंकज, पंकज जी, पहले राउंड में संयुक्त गठबंधन की एक भी रैली नहीं हुई है। केवल गाजियाबाद में इन लोगों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इतिश्री की है। इनको पता है जमीन खिसक चुकी है, इसलिए कोई मीटिंग नहीं किया, कोई रैली नहीं की, जनसंपर्क नहीं किया। भारतीय जनता पार्टी पहले राउंड में आठ की आठ सीटें प्रचंड बहुमत के साथ आ रही है।
नहीं, एक बात और भी चल रही है कि चार सौ पार की जो आप लोग बात करें, वो चार सौ ला करके देश का संविधान बदलना चाहते हैं, आरक्षण खत्म करना चाहते हैं।
गलत है। इस प्रकार की, इस प्रकार की बातों का लोकतंत्र में कोई स्थान नहीं है। इस प्रकार की बातें वही लोग करते हैं जो फ्रस्ट्रेशन में हैं। भारतीय जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास सबके विश्वास के आधार पर चलती है और सबको साथ लेकर के चलती है।
तो फिर जब सबका साथ सबका विश्वास, तो मुसलमान कहाँ चले जाएंगे?
आपको, आपको पता है, आपको पता है ना, हमने अपनी योजनाओं में उनको समाहित किया है और जो कांग्रेस पार्टी ने कहा है, जो किया है, उसके आधार पर हमने कहा है।
प्रियंका का आपने स्पीच सुना?
देखिए, प्रियंका गांधी की स्पीड कांग्रेस के मैनिफेस्टो को बदल नहीं देगी। या तो वो राहुल गांधी की तरह जो बिल था उसको फाड़ने का काम करें, लेकिन कांग्रेस पार्टी का जो मैनिफेस्टो है वो रहेगा, वो बदले।
तो ये आप लोग पहले चुनौती दे रहे थे, अब तो akhilesh yadav आ रहे हैं कन्नौज से, राहुल गांधी का भी लग रहा है, अब तो रॉबर्ट वाड्रा के पोस्टर भी लग गए हैं अमेठी में।
देखिए, आप देखे रहिए। देखिए, रॉबर्ट वाड्रा के बारे में पोस्टर का वीडियो मैंने देखा है, किसी ने मुझे दिखाया था सुबह। मैं कह सकता हूं कि ये उनके जीजा और साले के बीच का मसला है, इसको भारतीय जनता पार्टी से क्या मतलब है? साले साहब निपटे हैं।
आखिरी सवाल ये है, कांग्रेस के एक सीनियर लीडर हैं सैम पित्रोदा, आप जानते होंगे, उन्होंने कहा कि इसी सब मामले में कि देश की संपत्ति जो है उसका समान बंटवारा होना चाहिए, इसी के मामले में उन्होंने कहा कि अमेरिका में तो पहले से किसी की मौत हो जाती है तो पचपन परसेंट संपत्ति राष्ट्र को मिल जाती है।
देखिए, आप सोचिए कि जो विमर्श अभी बना हुआ है कि कांग्रेस पार्टी लोगों की संपत्ति को छीनना चाहती है, हड़पना चाहती है, और सैम पित्रोदा ने उसको तायीद कर दिया, सैम पित्रोदा ने उस पर मोहर लगा दी है। कांग्रेस पार्टी की मंशा यही है और सैम पित्रोदा कांग्रेस के थिंक टैंक कहे जाते हैं। इसका मतलब कांग्रेस पार्टी मन में इस बात को लेकर के बैठी है कि वो देश के लोगों की संपत्ति को उन लोगों में बांटेगी जिन लोगों ने देश को हमेशा तबाह करने का काम किया है।